जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Anshuman ki rasoi में स्वागत है। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मेरे इस वीडियो को फुल एंड तक वॉच करिएगा। आज हम बनाए हैं मूली हरी मिर्च का अचार, जो कि तुरंत ये बन के तैयार होता है। न इसे धूप में दिखाने की झंझट, न सुखाने की झंझट। आप तुरंत बनाएँ और तुरंत खाएँ। इसे हम तीसरी मूली से बनाते हैं, जो पतली वाली मूली है, इसमें मोटी वाली मूली का इस्तेमाल नहीं करते हैं। और ये फटाफट बन के तैयार होता है, बहुत ही टेस्टी हमारा ये अचार बन के तैयार होता है दोस्तों। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हम 250 ग्राम ये मूली लिए हैं। ये देखिए पतली वाली मूली है। और इसमें हम इसके अनुपात में हरी मिर्च को डाले हैं। अगर आपको और ज़्यादा तीखा पसंद हो तो और ले लें। और ये एक पोती लहसुन है, इसका छिलका उतार कर हम रख लिए हैं। ये है बारीक कटा हुआ धनिया। और हरी मिर्च को हम धो के अच्छे से रख लिए हैं। थोड़ा इसमें जो पानी है इसे मोटे तावल से आप अच्छे से पोंछ लें। और इसके डंठल को आप एक एक करके अच्छे से अलग कर लें। और मूली में जो इस तरह से थोड़ा दाग धब्बे रहते हैं उसे हम चाकू से छील लेते हैं, नहीं तो ये किटकिट करता है, खाने में अच्छा नहीं लगता है। इस इसलिए आप इसको हल्का सा ऊपर से चाकू से छील लें। और इसे हम गोल गोल, ना बहुत ज़्यादा मोटा ना बहुत ज़्यादा पतला काट लेते हैं। और आप चाहें तो इसे आप लंबाई में के शेप में भी काट सकते हैं, लेकिन हम लोग इसे गोल आकार में ही काटते हैं। और मिर्च को हम थोड़ा लंबे आकार में काटते हैं तो इससे लुक बहुत अच्छा आता है। तो अब मूली को काट लिए हैं और हरी मिर्च को भी हम इस तरीके से लंबे में काट लेंगे दोस्तों। तो इस तरीके से आप सारे हरे मूली और मिर्च को काट करके रख लें। और बहुत ही टेस्टी हमारा अचार बन के तैयार होता है दोस्तों। बहुत ही कम समय में ये हमारा अचार बन के रेडी हो जाता है। और ये देखिए कट के तैयार हो गया है। इसमें कुछ कलियाँ हम कूट लिए हैं, कुछ कलियों को हम खड़ा ही रखे हैं। और गैस पर हम रखे हैं कढ़ाई, तो कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई है। और इसमें हम डालेंगे घर का सरसों का तेल। इसे सरसों के तेल में ही हम बनाते हैं।
तो अपने सामग्री के अनुपात में हम इसमें सरसों का तेल ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें तेल नहीं रखना है, ना तो बहुत कम ही रखना है, नहीं तो हमारा अचार अच्छा नहीं होगा। तो इसमें सबसे पहले हम ये कुटे हुए लहसुन को डाल देंगे। और लहसुन जब हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसमें बारीक कटे हुए हरे मिर्च को डाल देंगे, जो कि ऑलरेडी हम पहले से काट करके रख लिए हैं। तो हरे मिर्च को डालते समय हमें थोड़ा गैस को स्लो कर लेना है, नहीं तो मिर्च हमारा बहुत तेज़ी से चटकने लगता है। इससे आप जल सकते हैं, इसलिए आपको बिल्कुल स्लो कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच हल्दी पाउडर, जिससे कलर इसमें बहुत अच्छा आता है दोस्तों। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे मूली को। मूली को डाल के अच्छे से हम चला देंगे ताकि इसमें चारों तरफ़ तेल अच्छे से लग जाए। इस तरीके से हम चलाते हुए इसे चला करके अच्छे से दो मिनट के लिए इसे हम ढक देंगे। और दो मिनट के बाद हम फिर इसे ओपन करेंगे तो इसे फिर देख लेते हैं। बीच में इसको बहुत ज़्यादा हमको नहीं ढकना है। और अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल दिए हैं। तो अपने मूली के हिसाब में हम एक चम्मच से थोड़ा कम नमक इसमें ऐड किए हैं। और अब इसे हम अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और इसे हम ढक देंगे। तीन से चार मिनट के लिए ढकना है इसे। और इसे अब हम अच्छे से फिर से चला लेते हैं। ये मूली का अचार बहुत ही कम समय में बनके तैयार होता है दोस्तों। और इसे हम फिर से ढक दिए हैं। इसे आप झटपट बनाएँ और दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी के साथ खाएँ। तो बहुत ही टेस्टी हमारा अचार बनके तैयार होता है। इसे देखिए दो से तीन मिनट के बाद हम फिर से ओपन किए हैं। तो बहुत अच्छे से हमारा ये मूली पक के रेडी हो रहा है। और अगर इसमें हम मोटी वाली मूली का इस्तेमाल करते करते हैं तो अलग अलग नहीं होता है, वो आलू की तरह बॉयल होके एक में सिमट जाता है। इसलिए इसमें हम पतली वाली मूली का इस्तेमाल करेंगे। और इसे बीच बीच में चलाते हुए ढक देना है। और बहुत ज़्यादा देर तक इसको नहीं ढकना है आपको। अगर बहुत ज़्यादा फाफ हो जाएगा तो ये मूली हमारा गल जाएगा, इसलिए आपको थोड़ी थोड़ी देर पे इसे ओपन करके देखते रहना है। और हमें चेक कर लिए हैं तो ये हमारी मूली आधे से ज़्यादा पक चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच खटाई का मसाला। और अगर आपके पास खटाई का मसाला ना हो तो आप अमचूर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और वो भी नहीं है तो उसमें आप एक नींबू का रस इसमें आप ऐड कर दीजिए और थोड़ा सा हल्दी, बस कलर वही रहेगा, स्वाद बिल्कुल वही रहेगा। और बारीक कटे हुए धनिया धनिया की पत्ती को इसमें हम डाल के चला लेते हैं। और इसे चला करके अच्छे से हम फिर से दो से तीन मिनट का बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसे हम ढक देंगे। इन सबको हमें अच्छे से चला लेना है। और देखिए कितना प्यारा कलर इसमें आ रहा है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया हमारा ये मूली का अचार झटपट बनके तैयार हो रहा है। तो अब इसे हम चला के ढक दिए हैं। सर्दियों का मौसम है, आप इस तरीके से मूली का अचार, मूली, गाजर, टमाटर, इन सबको आप तरह तरह के अचार बना सकते हैं और इसमें कोई झंझट नहीं रहता है। और ये देखिए हम दो से तीन मिनट के बाद फिर से ओपन किए हैं तो बहुत ही बढ़िया इसमें कलर, बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें आ गई है। और ये हमारा अचार बनके रेडी हो गया है। इसमें थोड़ा सा तेल आपको ज़्यादा रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं रखना, थोड़ा सा, क्योंकि ठंडा होने पर तेल ये अच्छे से सेट हो जाएगा उसमें। और अब हम गैस को बिल्कुल ऑफ़ कर देते हैं और एक प्लेट में इसे हम बाहर में निकाल लेंगे दोस्तों। तो ये अचार बनाते समय हमें ना तो धूप में दिखाने की कोई झंझट है, ना सुखाने की कोई झंझट है। बस आप मूली को बाज़ार से मंगाइए और ध्यान रहे ये पतली वाली मूली हो, आप उसे काट करके अपने हिसाब में मिर्च की मात्रा को बढ़ाकर घटा करके आप इसे बना सकते हैं। और बहुत ही झटपट ये हमारा अचार बन के रेडी होता है दोस्तों। और जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप इस तरह से अचार बना सकते हैं। सर्दियों का मौसम हो या गर्मियों का मौसम हो तो इसको आप बना करके खा सकते हैं। और अगर आपके बच्चे भी बाहर रहते हैं तो उन्हें भी आप इसे बना करके दे सकते हैं। तो ये हफ़्ते दस दिन तक आपका अचार बिल्कुल ही आराम से चलेगा। अगर इसमें आप पानी नहीं जाने देंगे या पानी लगे हुए बर्तन का इस्तेमाल नहीं करेंगे या हाथों से आपको इसे नहीं निकालना है, चम्मच आप इसमें एक डाल दीजिए, उससे आप निकालेंगे तो ये एक हफ़्ते तक तो आपका ये अचार चलेगा बिल्कुल आराम से।
तो मूली के अचार की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो झटपट इस तरीके से आप भी अपने घरों में मूली और हरी मिर्च का अचार बनाइए और आप भी खाइए, अपने परिवार को खिलाइए। इसी के साथ हम वीडियो एंड करते हैं। धन्यवाद।